चलिए तो फिर नेक्स्ट आर्टिकल को देखते हैं। ओबीसी आरक्षण की श्रेणी में नहीं चलेगी मनमर्जी। तो एक रोहिणी आयोग बनाया गया था, ठीक है, राजनीतिक रूप से संवेदनशील इस मुद्दों को लेकर बनाया गया था। इसके तहत क्या था कि ओबीसी में शामिल एक हज़ार से ज़्यादा ऐसी जातियाँ हैं जिन्हें इस आरक्षण का कोई लाभ नहीं मिल रहा था। जैसे मौजूदा समय में देश में ओबीसी जो ओबीसी जो है कैटेगरी, मतलब अदर बैकवर्ड क्लासेस, इसमें 2600 जातियाँ आती हैं। कितना? छब्बीस छब्बीस सौ जातियाँ इसमें आती हैं ओबीसी में। लेकिन बेनिफिट यानी कि रिजर्वेशन का जो फ़ायदा है वो मात्र 600 लोगों को ही मिलता है, ठीक है। तो ये चीज़ों का प्रॉब्लम हो रहा था, इसी को सॉर्ट आउट करने के लिए कि सभी को रिजर्वेशन का बेनिफिट मिले, इसको सॉर्ट आउट करने के लिए बनाया गया था रोहिणी कमीशन, ठीक है, यानी रोहिणी आयोग बनाया गया था। इस आयोग के तहत था कि ओबीसी में आने वाली ऐसी जातियाँ जिन्हें रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिलता है, उनके उनके लिए ये लाया गया था कि उनको भी ये सत्ताईस परसेंट का उन्हें लाभ मिले। अच्छा, तो सत्ताईस परसेंट का जो लाभ है वो कब से शुरू हुआ, तो यहाँ पे आप देख सकते हो। चलिए पहले मैं ये चीज़ आप, आपके साथ डिस्कस कर देता हूँ कि बिहार समेत इन राज्यों में पहले से हैं ओबीसी श्रेणीकरण। और एक और प्रॉब्लम आ रही थी कि हर राज्य में जो है राजनीतिक तौर पे जो भी वहाँ के लीडर्स हैं वो अपने इलेक्शन में जीतने के लिए कुछ कुछ ओबीसी के ओबीसी के अंदर भी अलग अलग कैटेगरी को उन्होंने डिवाइड कर रखा है। बहुत सारे राज्य से आंध्र प्रदेश, बंगाल, झारखंड, बिहार, हरियाणा, कर्नाटक, तेलंगाना, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, जम्मू कश्मीर और पुदुचेरी, ये ये सब जो है राज्य शामिल है। ओबीसी आरक्षण का वर्गीकरण देश के ग्यारह राज्यों में पहले ही किया जा चुका है। हालांकि यह वर्गीकरण राज्य के सूची के आधार पर किया गया है। जिन राज्यों में यह वर्गीकरण किया गया है उनमें ये ये सारे राज्य हैं, ठीक है। तो ओबीसी का जो सत्ताईस परसेंट का जो आरक्षण है वो सबसे पहले कब लाया गया था, तो देखिए बात उन्नीस सौ उनासी की है, नाइनटीन सेवेंटी नाइन की। उस वक्त मोरारजी देसाई जी ने एक कमेटी कमेटी बनाया ये मालूम करने के लिए कि जो बैकवर्ड क्लासेस हैं उनको कुछ बेनिफिट देने के लिए। तो बीपी मंडल कमीशन बनाया गया, या फिर बीपी मंडल कमेटी भी बोल सकते हैं, ठीक है, क्योंकि बीपी मंडल जी इसके हेड, इसको हेड कर रहे थे, इसलिए बीपी मंडल कमेटी हो गया।
जब बीपी मंडल जी ने अपना रिपोर्ट सौंपा सरकार को, और ये रिपोर्ट सौंपा था 1980 में, 1980 में, तो मालूम चला कि सैंतीस सौ तैंतालीस जो ऐसे कास्ट हैं, सैंतीस सौ तैंतालीस ऐसे कास्ट हैं जो कि सामाजिक रूप से और शिक्षा के तौर पर यानी कि सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड हैं वो, ठीक है, ये बैकवर्ड क्लासेस है, वो इसमें विकास नहीं कर पा रहे हैं। तब जाके इसी, यही जो कमेटी थी बीपी मंडल, बीपी मंडल कमेटी थी, इसी कमिटेड, कमेटी ने रिकमेंडेशन दिया कि जो ओबीसी वाले हैं यानी कि ओबीसी जो कि अदर बैकवर्ड क्लास है, क्योंकि एससी और एसटी इन लोगों को तो रिजर्वेशन ऑलरेडी पहले से ही मिल रहा था, ठीक है, तो ओबीसी वाले जो थे अदर बैकवर्ड क्लासेस, उनको भी 27% का रिजर्वेशन दिया जाए गवर्नमेंट जॉब में, ठीक है। तो ये कहना किसका था? ये था बीपी मंडल कमीशन का। तो आप समझ गए बीपी मंडल कमीशन किस लिए बनाया गया था। और उसी, और उसी वक्त, वक्त से जो है अदर बैकवर्ड क्लासेस को 27% का आरक्षण अभी तक मिलता आ रहा है। जहाँ तो यहाँ पे फिर रोहिणी कमीशन क्यों लगा, लाया गया? तो रोहिणी कमीशन इसलिए लाया गया क्योंकि ये 27% जो था वो उस ओबीसी में जितने जातियाँ आती थीं उन सब के लिए था। लेकिन कहा जा रहा है कि फिर करंट में 2600 जातियाँ आती हैं ओबीसी में, लेकिन सिर्फ उनमें से छः लगभग 600 के करीब के लोगों को ही बेनिफिट मिल रहा है इसमें। उनमें से भी सबसे ज़्यादा तो मात्र 100 लोग तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट उठा रहे हैं। 100 जातियाँ उनमें से, मतलब कि 600 जातियों में से 100 जातियाँ तो और भी ज़्यादा बेनिफिट उठा रही हैं। तो ऐसा कहा जा रहा है, इसीलिए ये रोहिणी कमीशन लाया गया था। तो इसी को थोड़ा सा ध्यान का रखने के लिए ये बात कही जा रही है और यहाँ पे इसी को, इसी डेटा को सही किया जाएगा चीज़ों को, ताकि सबको बेनिफिट मिले।